विल्कम टूई जीबे इस वीडियो में लोग बात करने वाला है हाँ टू बीकम एन आईयस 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 ओफिसर कैसे बने इस वीडियो में जो हम लोग टॉपिक कवर्ड करने वाले है वो आपका है UPSC क्या होती है सिविल सर्विस इग्रामनेशन क्या होती है IS, IPS, IRS, IFS और 24 सेंटर गोवर्मेंट जोब के लिए क्या चाहिए इनकी IS, IPS इनके लिए IUC मा क्या होती है IS के लिए कितने एटेंप्ट दे सकते हैं एलिजिबिटी क्रेटरिया क्या होती है IS बनने के लिए इग्रामनेशन पेटर्न क्या होता है IS के लिए प्रावर्म में परिच्छा और मुख परिच्छा का पेटर्न क्या होता है कितने मार्स का प्रावर्म भी परिच्छा होती है कितने मार्स की मुख परिच्छा होती है और इंटर्व्यू क्या होता है तो और इस बनने के लिए आपकी सैच्चिक योगता यानि क्या चाहिए तो इन वीडियो में हम लोग इस सारे टॉपिक पे अच्छे से डीटेल में बात करेंगे चले वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं कि Union Public Service Commission UPSC क्या होती है तो यह एक Constitutional Body है इनका काम क्या होता है Function क्या होता है तो इनका UPSC का Function होता है To Conduct Examination for Appointment to Service Under the Union दूसरा आपका Function होता है कि Maintain Continuity in Administration में कंटिंवीटइन करना होता है अदूसरे कि अपरिक्स्ट कर और, पॉष्ट के लिए एंड लिए ट्र कोषी सिर्विस सांडी तरीर्व इनहिक्ट पर लुड कहां अपका होता है Indian Revenue Service , Indian Defense Service, Indian Ordnance Factory Service, Indian Civil Accounting Service, Indian Railway Traffic Service, Indian Defense State Service, Delhi and Mahanikoba Civil Service, Pondicherry Civil Service, or Pondicherry Police Service, Indian Information Service, or Indian Trade Service. और Other Job के लिए 24 Center Government Job के लिए Examination Conduct Examination होती है, जिसका नाम होता है Civil Service Examination, ISE Examination को Conduct करवाता है UPSA, तब हम लोग देखते हैं कि IES बनने के लिए, IPS बनने के लिए, IRS बनने के लिए, जो कि Civil Service Examination लेकि हम लोग बन सकते हैं, बनते हैं, उनकाले Qualification क्या चाहिए, सैचिक योगता क्या चाहिए, तो सबसे पहले में लोग पात करते हैं, Qualification, सैचिक योगता, तो आपका Graduation from any recognized university, यानि किसी भी recognized university से, आप graduate हो, Graduation final year student can also apply, यानि कि Graduation के, जो final year student है, Graduation में जो अभी final year में है, student है, वो भी इस form को fill up कर सकते हैं, वो भी IES बनने के लिए negligible है, no minimum percentage required, यानि कि आपका Graduation में, कोई भी minimum percentage requirement नहीं है, यानि यानि के पास graduation degree होना चाहिए, या तो आप, final year में है, यानि कोई भी minimum requirement नहीं है, percentage का, अब हम लोग दूसरी topic है, हम लोग बात करते हैं, IOSIMA, नियुंतम IOSIMA आपको IOS official बनने के लिए 21 साल है, 21 साल, अधिकतम IOSIMA आपका है, general category के लिए 32 साल, OBC के लिए 35 साल, और SCST के लिए 37 साल, अब हम लोग बात करते हैं, eligibility criteria, तो eligibility criteria आपका citizenship होना चाहिए, Indian का citizenship, भारतिया नागरिक होना चाहिए, Tibet refugee होना चाहिए, Nepal citizenship और Bhutan citizenship, citizens, for IOS and IPS, यानि IOS और IPS बनने के लिए आपको भारतिया नागरिक ही होना चाहिए, अब हम लोग बात करते हैं कि IOS के लिए कितने attempt दे सकते हैं, तो general category 6 attempts दे सकते हैं, OBC category के no attempts, 9 attempts, SCST category के no limit for attempt, यानि कि जो candidate CST category से बिलों करते हैं, उनके लिए कोई limit नहीं है, उनका जितना दिल करें, उतनी बार ये examination दे सकते हैं, IOS बनने के लिए, IPS बनने के लिए, यानि civil service examination, उनका जितना बार दिल करें, उतना बार दे सकते हैं, उनके लिए कोई limit नहीं है, OBC candidate है, उनके लिए 9 limit है, और general category है, उनके लिए 6 attempts है, ठीक है, OBC के लिए 9 attempts, आगे बाढ़ते हैं हम लोग, अब हम लोग बात करते हैं, UPSC civil service examination के pattern के बारे, तो UPSC civil service examination दो भाग में हो करते हैं, प्रारंबिक परिच्छा, दूसा चलन को करते हैं, मुख्य परिच्छा, प्रारंबिक परिच्छा आपका quantifying nature का होता है, civil service प्रारंबिक परिच्छा है, इसका syllabus क्या है, प्रारंबिक परिच्छा का syllabus है, इसका syllabus है, दो paper होता है, paper 1 और paper 2, paper 1 आपका general study होते है, paper 2 आपका SSC banking exam type question क्या होते हैं ठीक है अब हम लोग syllabus देखते हैं paper 1 का general study का क्या syllabus है general study का syllabus आपका history है geography है economics है current of events है general science है environment है technology Indian quality and governance है ठीक है आप हम लोग देखते है paper 2 paper 2 का आपका syllabus है comprehensive logical reasoning और basic numeracy है ठीक है आप हम लोग कुछ important बात करते हैं कि civil service पराणवी परिच्छाज होती है वह हमारे भारत सहर भारत देश में 72 इन 72 सहरों में विभीन जग के अंदरों पर आयोजिस होती है ठीक है और यह civil service examination में total candidate जो form भड़ते हैं वो 10 लाग होते हैं 10 लाग के आसपास होते हैं जिसमें से examination center यानि परिच्छाद देने में जो भाग लेते हैं वो 5 लाग से दिक यानि 6 लाग के आसपास candidate इस examination में पार्ट बैठते हैं ठीक है अब हम लोग बास करते हैं परादम्बिक परिच्छा परादमीप परिच्छा परादम्बिक परिच्छा पेपर वण समान अदियन पेपर टू समान अदियन तो इसका examination pattern क्या यानि परिच्छा कर पेटर्ण क्या है तो पेपर वन आपका 100 question होंगे दो ऑबर का दो घंटे का पेपर टू में आपका असी कोष्चन होगे यह दो आउर्स का दोनों पेपर में निगेटिभ मार्किंग 1 by 3 आपके आओगे इसमें नो पेपर होते हैं टोडल मार्क्स सत्रेसों पचास होती है इंगलीज तता भारतिय भाषा के पास होने के लिए 25 परसेंट आग लाने होते हैं इन नाइन पेपर में से दो पेपर आपके होते हैं इंगलीज पर्स हिंदी मार्क्स से एक बेंगलीज 600 मार्क्स की होती है ... असेज's पेपर 200 मार्क्स की होती है मुख पार इच्छा 9 पेपर टोटल मार्कस 750 सत्रेसों सुपचास ओरी цент्रिर के 4 निभंड के करेंगे वह कोणाव सर्फ सकते हैं यह अपने सब्जчиक्ड में आप गरी जिए हैं या जी सब्जर की आपको स्कते इक ओम्सटर्स कोने परेड़की होता है तो कि मेरी परेड़ मेरे वाई ंटेल उसके आप उसके बाद मुक पर इच्छा देंगे उन्हें बैट सकते हैं तो इस विल शर्विस मपरिस्षा को कवालिफाई करने के लिए आपको करने के बाद आपको इंटर्विव जिसे उनों कते हैं प्रेसंटालिटि टेस्ट या इंटर्व्यू में बुला जाएंगे इंटर्विव आपका 255 मां कि जो rank all India rank बनेगी IAR all India rank यह आपका मुख पर इच्छा पलस इंटर्वियो कि मार्स को एड करके है टोडल मार्स के नुसार यानि इंटर्वियू और मुख पर इच्छा में जो आप मार्स गें किया है टोडल मार्स उसके अनुसार पर आपकी rank बनेगे और इंटर्वियो और मुख पर इच्छा के मार्स को एड करके होता है तो इस वीडियो के हम लोगो इतना ही बात कि है कि आईस कैसे बनते हैं ठीक है आईस बनने के लिए क्या क्या चाहिए सैचिक योगता क्या चाहिए आई उसी में मिनिम्मम आई उसी में क्या चाहिए आईस बनने के लिए आईपेस बनने के लिए मैक्सिम क्या चाहिए जानक के डगरी के लिए कितना चाहिए और विस्ती के लिए सभी सब्सक्राइब क्या है आज इसके लिए कितने अटेंप्ट दे सकते हैं इसले अच्छे से समझे हैं मैं आसा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी अगर ये वीडियो आपके लिए helpful रहा तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करिए साथी साथ चैनल को subscribe करिए और हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद